सोसाइटी में बकरे पर विवाद बकरीईद से पहले बकरे पर ववाद लिफ्ट से एंट्री हंगामे ने करवाया बाहर बकरे पर संग्राम गूंजा जय हनुमार आधी रात को हुए इस हंगामे की वजह दो बकरे हैं वो दो बकरे जिनने बकरीईद पर कुर्बानी के लिए खरीदा गया मामला मुंबई के पास मीरा रोड इलाके की एक नामी हाउसिंग सोसाइटी का है यहां कुछ मुस्लिम परिवार बकरीईद के दिन कुर्बानी के लिए दो बकरे लेकर आये थी बकरों को बाकाइदा लिफ्ट से घर में लाया गया लेकिन इसकी ख़बर सोसाइटी के दूसरे लोगों को लग गई जिसके बाद धंगावा शुरू हो गया स्थिती अभी सामान ने है लेकिन अभी भी चरशा सोसाइटी के अंदर इसी बात को लेकर है कि आखिरकार जब सोसाइटी लगातार इस बात का विरोध कर रही थी कि यहाँ पर जानवरों को अंदर ना लाए जाए बकरी को अंदर ना लाया जाए साथी जो हलाल करने की बात है वो इस प्रिमाइसिस में ना हो उसको लेकर एक तरह से माहल अभी भी तनाव पूर्ण है पुलिस हालां की देर रात यहाँ पर मवजूद रही लगातार कोई कमिनल टेंशन यहाँ पर निर्माण ना हो उसका पूरा ख्याल रखा गया दरसल सोसाइटी में नोटिस के जरीए लोगों को साफ साफ बता दिया गया था कि सोसाइटी के भीतर बकरे की खुरबानी नहीं भी जा सकती हूँ इस नोटिस का हवाला देकर लोगों ने हंगामा किया और बक्रो को सोसाइटी से बाहर निकालने की मांग पर हंगामा करनी दो पिछले दो साल से हम सब लोग भाईचारे के साथ में रह रहे थे यहां पर सिर्फ दो तीन वेक्टियों की वज़े से इस सोसाइटी के अंदर इतनी जादा एक्टिविटी और इस तरीके की हरकते हो रही है कि पिछले चार-पाँच मैने से यहां पर असांती का महल बना तो लोगों ने विरोध में हनुमान चालिसा का पार्ट शुरू कर दिया अधी रात को बड़े विवात के बीच आखरकार पुलिस को दखल देना पड़ा पुलिस सोसाइटी के भीतर दाखिल हुई और लोगों को समझाने की कोशिश की हिंदू मुस्लिम ही नहीं है यहां पर सारी कॉम्मिटी है सिख भी है इसाई भी है और सारी जब कॉम्मिटी ने सोसाइटी ने सर्कूलर जारी कर दिया है कि यहां बकरा नहीं लाना है तो सारी लोग फॉलो कर रहे है लिकि यह कुछ लोग के वज़े से यह इस चीज़ को सब को सोसाइटी के नियम से चलना है तो सोसाइटी ने अगर माना किया तो उनको मानना चाहिए हमने भी रिक्वेश्ट किये कि सर सोसाइटी ने अपर ले दिया पिर से एजियम जब बैठेगे हम सब लोग जो इने बैठेंगे उसमें अगर पास होता है कि आपको बकरा लाने दिया जाए तो आप लाओ जो मुसलिम परिवार दो बकरो को लाया था उसे पुलिस ने समझा बुजाकर सोसाइटी से बाहर ले जाने को कहा तब जाकर मामला शान्त हुआ पुलिस ने सोसाइटी के नियम का हवाला देते हुए कहा कि सोसाइटी के भीतर गुर्बानी नहीं दी जा सकती और जो भी इस नियम को तोड़ेगा उसकी गिरफतारी होगी पुलिस का अप्रोच किया था कि सोसाइटी ने उनको सभी अपने पधाजिकारियों से बात करके उनको निर्देश दे दिया कि इस तरह कि कोई भी गत्विधी के लिए सोसाइटी जो है हेलपलेस है आप जो सोसाइटी के प्रमाइसेज में ना तो बकरा ला सकते हैं ना हमारे पास जगह है कि हम आपको सेल्टर के लिए पिछले दो सालों में ऐसा उनकी तरब से दावाए कि दो साल से वो लोग यहां पर जो है बकरा काट रहे थे दो साल से उनको बिल्डर ने अपने सोसाइटी के बाहर में उनको जगह पे व्योस्ता करके दी थी इस साल भी बिल्डर ने उनको सोसाइटी के बाहर व्योस्ता करके दी लेकिन उन लोगों ने इससे लेने से मना कर दिया उनका कहना हमको सोसाइट प्रिमाइसेज में ही जगा चाहिए और हमेशा के लिए हमको जगा चाहिए हर साल हम सोसाइटी प्रिमाइसेज में ही करेंगे जो शक्स बकरा लेकर सोसाइटी में आया था उसकी दलील है कि बिल्डर हर साल सोसाइटी में बकरा रखने की जगा देता था लेकिन इस बार जगा की कमी का हवाला देकर बिल्डर ने मना कर दिया सोसाइटी के भीतर फिलाल शांती है और आगे ये विवाद न बढ़े इसे लेकर पुलिस एलर्ट है मुंबई से समवाद दाता अश्वनी पांडे के साथ ब्योर रिपोर्ट जी मीडिया जीनिर्स